बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना था कि उस नदी में सदियों साल पहले यहाँ पर बच्चों की बली दी जाती थी बहुत सारे लोगों ने इस नदी में सुसाइड भी किया है बहुती अजीब सा व्यक्ति खड़ा है उसकी हाइट लगबग 9 फुट की होगी और उसका जो चैरा है जैसे बकरे का चैरा होता है वैसा उसका चैरा है बहुती खुंखार उसका चैरा है बड़े बड़े सिंग है मोटी मोटी लाल लाल आखे है बड़े बड़े दाथ है और बाकी का उसका जो body part है ना वो इनसानों की तरह है, उसके लंबे लंबे हाथ है, उठता हुआ वो ही खुंखार आदमी इसके उपर आके बैठ गया इसकी छाती पर और सीधा ना उसने क्या किया है, अपरे हाथों से मुँन कर गला दबाना स्टार्ट कर दिया है. हेलो दोस्तो मेरा नाम ममन है, मैं आप सभी के मनपसान यूटूब चैनल कहानी रंगमंच पर आपका स्वागत करती हूँ, उमीद कर तो कि आप सभी अच्छे और स्वस्त होंगे, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और हाँ, बै ये बिहार के एक गाउं का किस्सा है, ये आज से 50 साल पुरारा किस्सा है, वहाँ पर ना एक फैमिली रहती थी जिसमें हस्बन वाइफ थे, हस्बन का नाम मोहन था और वाइफ का नाम बवीता था, जो मोहन था ये लकड़ हारा था, जब मोहन का जनम हुआ ना तो इसके ज लाइफ वो ऐसे ही रहे, मोहन के पिता जी की जानना मोहन में बसती थी, पस वो हमेशा एक ना एक बहाना डूमते थे कि मैं ऐसा क्या करूँ जिसकी वज़ा से मेरा जो बेटा है ना हमेशा खुश रहे, मोहन बड़ा होता है, मोहन की शादी की जाती है, मोहन की शादी के न तो उसके जो जितनी भी दोस्ते थे न सब बोलते कि चल मोहन अब घर पर चलते हैं सुरज ठलने को है तो मोहन बोलता कि आप लोग जाओ बस मैं थोड़े ही टैम में आता हूँ आपके पीछे पीछे आ जाओंगा मुझे न थोड़ी और लकड़ियां इकठी करनी है अब दो दिन के बाद मेरे एक रिष्टेदार की शादी है मुझे उस शादी में जाना रहेगा तो दो दिन मेरी दुकान बंद रहेगी तो मैं सोचता हूँ कि थोड़ी लकड़ियां जादा इकठी करलू कि दो दिन जो दुकान बंद रहेगी उसका जो लॉस है न तो मैं दो दिन में उसको कम्प्लीट करलू मुझे लॉस ना हो बस मैं फटाफट आता हूँ, लकडियां इकठी करके अभी तुम लोग निकलो, बस मैं तुम लोगों के पीची ही आ जाता हूँ तो उसके दोस्त बोलते है ठीक है यार जलदी आ जैसा एरिया है ज्यादा देर मत करना तो ये बोलते हाँ हाँ बस मैं जल्दी जल्दी आ जाओंगा अब इसके दोस्तों चले जाते हैं ये लकडिया इकठी कर रहा होता है लकडिया खूब सारी इकठी कर लेता है और सर पर रखता है और थोड़ा अंधेरा भी होना स्टार्ट हो जाता है ये बच्चा कच्ची सड़क के उपर मरा हुआ पड़ा है उसके शरीर की जितनी वी अंतडियां सब अंतडियां बाहर आ गई है और मक्यां भिन भिना रही हैं उसके उपर यह देखकर मौन थोड़ा डर जाता है कि यहां पर कुछ जानवर वगरा तो नहीं है जो मेरे पर अटैक किया है फिर यह सोचता है कि अगर कोई जंगली जानवर इसके उपर अटैक करता तो इसको पका खा जाता है इसको ऐसे नहीं छोड़ता जिस हाल में यह मरा हुआ है ऐसा कैसे हो सकता है कि जंगली जानवर ने इसके उपर अटैक किया और इसको बिना खाई ऐसे इदर छोड जो एट उसनदी के निकल रहा होता है। निकलते निकलते ना अब जंगल के बीचों बीच एक नदी पड़ती है। बहुत सारे लोगों ने इस नदी में सुसाइड भी किया है तो मौन थोड़ा डर जाता है नधेरा ज्यादा होता है तो ये ना फटा फट निकल र Centers कि निकल भाए होता है फटा फट निकलते ग्लते ना थोड़ी ही दूरी पर जाडियां थी तो इसको जाडियों के अंदर से अजीब सी किसी की गुराने की अवाज आती है मौन फट से वासे उस साइट से देखता है कि ये अवाज कौन सी साइट से आई है तो मौन जाडियों के अंदर पाता है कि एक बहुती अजीब सा व्यक्ति खड़ा है उसकी height लगबग 9 feet की होगी और उसका जो चेहरा है ना जैसे बकरे का चेहरा होता है वैसा उसका चेहरा है बहुत ही खूंखा है बड़े-बड़े सिंग है, मोटी-मोटी लाल-लाल आखें हैं बड़े-बड़े डाध है और बाकी का उसका जो body part है वो इनसानों की तरह है उसक कोई ऐसा आम इंसान नहीं लग रहा है पक्का कोई ना कोई घुद्परेथ होगा मोहन फटा फड़ वहां से भागना स्टार्ट करता है उसके सर पर लख्लिया भी है अब जैसे जैसे इसके कदम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो इसको ऐसा मैसूस हुआ कि जैसे किसी ने इसको बैठ गया इसकी चाती पर और सीधा ना उसने क्या किया है अपरे हाथों से मोहन का गला दबाना स्टार्ट कर दिया है मोहन चीफता है चिलाता है लेकिन इस जंगल में मोहन और उस रक्षिस के बिना और कोई हई नहीं था जो मोहन की कोई मदद कर सकता था मोहन बहुत अप बाबा बचाओ, बाबा बचाओ, महान की आदत थी, जब भी ये किसी मसीबत में होता था तो ये अपने बाबा को अबचाओ, बाबा बचाओ, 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 बाबा में क्या करो, मुझे कुछ समझ में नहीं, बाबा मुझे बचाओ, बाबा मुझे बचाओ, बाबा मुझे बचाओ, बाबा मुझे बचाओ, कर दोशनी है दिरे दिरे इसके बाबा का रोप ले लीती है इसके बाबा की शरीर में से रजीप सी एक लाइट निकल रही है बाबा इसका हाथ पकड़ते हैं और बोलते चल बेटा यहां से फटा फट बाग वो जो बबंडर है continue इनके चारो और है और बाबा इसके साथ निकल रहे है इसका हाथ पकड़ कर भाग रहे है जैसे ही अब मोहन ने अपने गाउं के अंदर एंटर किया ना कदम रखा तो ये जंगल की और पीछे पल्टी मार के देखता है तो पाता है कि वो जो राक्षिस है ना गुस्से से विमोन के कंदे पर हाथ रखते हैं और बोलते बेटा पल्टी मार के नहीं देखना है अब तो गाउं में जा मैं मेरा बस यही तक टाइम था मैंने तुझे यह आपर छोड़ना था तुझे छोड़ दिया है अब तू सुड़क्षी थै तू तो तेरे घर पर चला जा जा ज तेरे बाबा हमको लगता है कि आज भी इसी धरती पर है और तुझे बहुत ज़्यादा चाहते थे यह तो तुझे भी पता है इसलिए तेरे बाबा ने तेरी जान बचाई तो उस दिन के बाद मोहन कभी भी रात के वक्त अकेला उस जंगल में लकडिया तोड़ने के लिए नहीं गया है तो दोस्तो मेरा मानना तो यह है मैं बहुत सारे वीडियो में बोलती हूँ कि कभी भी किसी भी जगा पर सुनसान जगा पर अकेले नहीं जाना चाहिए देखो चाहे पुराना टाइम हो जा आज का टाइम हो भूत प्रेत कल भी थे और आज भी है तो बैटर है कि जितना भी हो सकेगे न अगर सुनसान जगा पर जाना है तो किसी न किसी को अपने साथ रखना चाहिए तब ही उस जगा पर जाना चाहिए नि तो ऐसे जगा पर कभी नहीं जाना चाहिए तो आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे और एक भ्यानक इसे के साल तब तक